दोस्तों नमस्कार। इस वीडियो से हम कृतिदेव फॉन्ट का यूज़ करते हुए मात्रा को डिलीट करने में आने वाली प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाए, कैसे उसको समझा जाए, इस बारे में बात करेंगे। दोस्तों यहाँ मैंने एक एम एस वर्ड का पेज ओपन किया है। जब भी आप हिंदी टाइप करते हैं तो आप सबसे पहले कृतिदेव फॉन्ट लेते हैं। कृतिदेव 010 मैंने लिया। अब यहाँ पर अभी मैं लिख रहा हूँ, मैं थोड़ा सा इसे बड़ा कर देते हैं। अब मैं में क्या रहता है कि अभी हमने म लिखा, म के बाद एक ही मात्रा लगाई, उसके बाद बिंदी लगाई। तो अब अगर बैक स्पेस करेंगे तो डिलीट क्या होगा, बिंदी डिलीट होगी। फिर बैक स्पेस प्रेस करेंगे तो एक ही मात्रा डिलीट होगी, फिर बैक स्पेस करेंगे तो म डिलीट होगा। तो तीन चीज़ें थी, म लिखा, फिर मात्रा लगी, फिर बिंदी लगी। अब इसमें होता कई बार ये है कि जब आप अगला शब्द या अक्षर लिखते हैं कैसे, अब इसके बाद मैं को डिलीट करना है तो आप ऐसे आ जाते हैं और उसमें क्या होता है, बैक स्पेस जैसे ही करते हैं तो म डिलीट हो रहा है, फिर ये मात्रा डिलीट नहीं होती है। मैं बार बार बैक स्पेस प्रेस कर रहा हूँ, ये डिलीट नहीं हो रही है। जब भी कोई अक्षर डिलीट हो जाए तो उसके साथ जुड़ी हुई मात्रा फिर डिलीट नहीं होती। दोस्तों ये क्या प्रॉब्लम है, इसी पे सबसे पहले बात करते हैं। मैं में क्या हुआ कि तीन करैक्टर लिए गए हैं, म, एक ही मात्रा और बिंदी। लेकिन इसमें हुआ ये कि अभी म के और ए के मात्रा के बीच में कर्सर है जो पॉइंटर आपको ब्लिंक करता हुआ दिख रहा है। इसको लास्ट में लाएंगे सब, तो लास्ट में लाएंगे बिंदी डिलीट होगी। एक बार लेफ्ट एरो की हम प्रेस करेंगे कीबोर्ड से, एरो कीज आप जानते हैं कंट्रोल के साथ में एंटर के पास होती हैं, नेविगेशन की भी इन्हें कहते हैं, जिन पे एरो बने होते हैं। तो लेफ्ट एरो की प्रेस करेंगे तो ये अभी क्या है, बिंदी और ए की मात्रा के बीच में कर्सर है। देखने में वही लग रहा है, बिल्कुल वहीं पे है, लेकिन ये बीच में आ रहा है। अगर आप बैक स्पेस करेंगे तो ए की मात्रा डिलीट होगी, बिंदी डिलीट नहीं होगी। इस प्रकार से कंट्रोल जेड कर देते हैं। अब एक बार फिर एरो की प्रेस करते हैं तो अब ये म और ए की मात्रा के बीच में है। तो तीन चीजें हैं, जब हम इसको मैं को एक्सप्लेन करेंगे तो इसमें तीन चीजें हैं। सबसे पहले म आया, फिर मैं स्पेस दे के दिखा रहा हूं कि उसके बाद ए की मात्रा आई, फिर स्पेस दे के बिंदी। ये तीन चीजें हैं। स्पेस को आप थोड़ी देर के लिए भूल जाइए कि स्पेस नहीं है, इन्हीं को मैंने एक्सप्लेन किया है बड़े रूप में। तो बिंदी से आप एक एरो करेंगे तो बीच में यहाँ आते हैं। अभी आप मात्रा और बिंदी के बीच में हैं। जब ऐसा होता है तो बैक स्पेस करेंगे। आप जानते हैं बैक स्पेस जो डिलीट करता है राइट से लेफ्ट की ओर डिलीट करता है। तो अभी क्या डिलीट होगा, बैक स्पेस से ए की मात्रा डिलीट होगी। और अगर आपका पॉइंटर म और ए की मात्रा के बीच में है तो बैक स्पेस से म डिलीट होता है, और उसके बाद बैक स्पेस आप करते रहते हैं लेकिन वो ए और बिंदी डिलीट नहीं होती है। इसमें ऐसा अगर दिख जाए तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन जब आप देखते हैं तो होता क्या है, कर्सर वहीं रहता है लेकिन वो अपना प्लेस बदल चुका होता है। देखिए अभी अभी कहां पर है, लग, देखने में तो मे के आखिर में लग रहा है बिंदी के बाद, लेकिन ये म और ए की मात्रा के बीच में है। इसका पता कैसे चलेगा? बैक स्पेस प्रेस करिए, म चला गया। यही दिक्कत हो जाती है। तो आप क्या करें, जब भी आपको किसी मात्रा को डिलीट करना हो तो अक्षर से पहले मात्रा को डिलीट करिएगा और उसको डिलीट करने के लिए उसके ऑर्डर के हिसाब से उसको लास्ट में रखिए। लास्ट में रखने का एक ही तरीका है, आप राइट एरो की करते जाइए करते जाइए, जैसे ही वो न, अगले शब्द के पहले कैरेक्टर के पहले आ जाता है तो समझ जाइए अब वो नेक्स्ट में है, बाहर है। फिर आप एक लेफ्ट एरो करेंगे तो इसके आखिर में आएंगे, फिर बिंदी डिलीट होगी, फिर मात्रा डिलीट होगी, फिर म होगा। अब इसी प्रकार एक शब्द और लिख के हम इस बात को समझ लेते हैं, जैसे कीर्ति। अब इसमें अभी कर्सर कहाँ है? र के लास्ट में। एक एरो किया, कर्सर कहाँ है? र से पहले और तो के बीच में। बैक स्पेस करेंगे तो त डिलीट होगा, र अभी भी बना हुआ, ध्यान से आप देखिए। अब कर्सर को लास्ट में लाया, बैक स्पेस करेंगे तो र डिलीट होगा ऊपर का, कंट्रोल जेड। अब एक एरो से र के पहले और त के बाद है, आप फिर एक लेफ्ट एरो करेंगे तो ये मात्रा और त के बीच में है, तो इस तरह मात्रा डिलीट होगी। र को डिलीट करना है तो अभी र डिलीट नहीं होगा, ये त और र के बीच में अभी त डिलीट होगा। लास्ट में लाए और इस प्रकार र को डिलीट किया। इसी प्रकार कुछ शब्दों में मात्रा नीचे लगती है, जैसे अब इसमें हम यहां पर आए, अभी जो है ऊ की मात्रा और क के बीच में है, तो बैक स्पेस करेंगे तो क जाएगा, ऊ की मात्रा नहीं जाएगी। आप राइट एरो की एक बार करिए, अब मात्रा के साथ में है, अभी बैक स्पेस करेंगे तो ऊ की मात्रा जाएगी। इस प्रकार आप समझिए, जो भी मात्रा किसी भी अक्षर के साथ लगती है उसको एक अक्षर मान के चलिए, उसका ऑर्डर वो रहता है जो अक्षर के, जिस अक्षर के बाद उसको लिया जाता है वो उसी क्रम में कर्सर में भी ली जाती है। तो अभी इसको अगर हम ऑर्डर में समझें तो हम समझेंगे क लिखा, फिर उसके बाद ऊ की मात्रा ली, फिर उसके बाद म, फिर उसके बाद आ की मात्रा, फिर र। तो आपको अगर कर्सर यहां पर है तो क डिलीट होगा, कर्सर अगर यहां पर है तो ऊ की मात्रा डिलीट होगी। लेकिन यहां देखने में प्रॉब्लम यह है कि कर्सर लोकेशन नहीं बदलता, वहीं पर ब्लिंक करता रहता है, आप एरो कीज इधर उधर करते चले जाइए। इसी से सबसे बड़ी दिक्कत होती है और यहीं से हमें धोखा होता है। जब भी आप कोई मात्रा ऊपर की हो या नीचे की हो, आप इस बात का ध्यान रखिए, आप राइट एरो की लेफ्ट एरो की प्रेस करते चले जाइए और उस मात्रा को डिलीट करके नई मात्रा ले सकते हैं।
जैसे अभी बीच में है तो क्लियर हो रहा है, अभी यहाँ पर सिंगल मात्रा आकी है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती ज़्यादातर। प्रॉब्लम कहाँ होती है? एक ही मात्रा में होती है, ऊ की मात्रा में होती है, जो ऊपर नीचे लगती हैं, एक से अधिक लगती हैं, जिनके साथ बिंदी लगती है वहां पे ज़्यादा दिक्कत आती है। तो दोस्तों इसको आप बड़ी आसानी से, बड़ी सरलता से कर सकते हैं अगर आप ऑर्डर को समझें कि जब भी कोई अक्षर लग रहा है तो इसको आप इस तरह समझ लीजिए कि ये जो हुआ वो इस प्रकार से हुआ, क पहले आया, फिर उसके बाद जमा का निशान लगा दिया मैंने कि फिर जमा आया, फिर उ जब उ की मात्रा आई, फिर उसके बाद म आया, म के बाद आ की मात्रा आई। किसी भी शब्द को इस प्रकार से आप एक्सप्लेन करेंगे तो आप समझ जाएंगे और कर्सर कहाँ पे है वही दृष्टि आपको बताएगी कि आप कौन सी मात्रा अभी डिलीट करेंगे। अब से के कैसे के पीछे में है, अभी कहाँ पर है, ए की मात्रा और स के बीच में, राइट एरो की किया, लास्ट में चले गए। ये मैं कीबोर्ड से प्रेस कर रहा हूं, आपको स्क्रीन पे कर्सर वहीं ब्लिंक करता हुआ दिखेगा। बैक स्पेस आप प्रेस करेंगे तो ये डिलीट कर जाएगा। अभी डिलीट क्या करेगा, मात्रा डिलीट करेगा, फिर करेंगे सौ डिलीट करेगा। इस प्रकार अभी क्या करेगा, ए की मात्रा। लेकिन अगर मैं एक बार लेफ्ट एरो की प्रेस कर दूं तो ये मात्रा से सौ और मात्रा के बीच में है तो बैक स्पेस से सौ डिलीट होगा। ऊपर देखिए तीन मात्राएं हो गई। अभी एक और कर देता हूं मैं तो उसमें क्या होगा, अब क डिलीट होगा, फिर ये बैक स्पेस से ये मात्रा डिलीट नहीं होती। आप इस प्रकार लगे रहते हैं क्योंकि इन मात्राओं के शुरू में है ये। अगर आप इनको डिलीट की से करेंगे तो हो जाएंगी। जब भी आप किसी मात्रा के, अभी जैसे कोई मात्रा हम लेते हैं, यहां पर एक ही मात्रा ली, एक ही मात्रा के शुरू में है तो आप डिलीट से उसको डिलीट करेंगे। अगर मात्रा के आखिर में तो आप बैक स्पेस से उसको डिलीट करेंगे। यही बात आपको समझनी है कि मात्रा के आप कहां पर हैं। एक ही मात्रा का हो गया, उसी प्रकार ऊ की मात्रा के मात्रा के शुरू में है, कर्सर वहीं करेगा। देखिए इस बात को आप समझ लीजिए। देखिए मात्रा को जब हम सिलेक्ट कर रहे हैं तो कहां पर हो रहा है, आप किसी अक्षर को आगे करते हैं तो अक्षर के शुरू में कर्सर होता है और स्पेस बार करते हैं तो आगे जाता है, लेकिन यहाँ कर्सर कहाँ दिखा रहा है, राइट साइड में दिखा रहा है। समझने वाली बात यह है कि किसी भी अक्षर के लेफ्ट और राइट में कर्सर जाता है, दिखता भी है तो प्रॉब्लम नहीं आती। लेकिन मात्राओं के संदर्भ में क्या होता है, कर्सर राइट में ही रहता है लेकिन वो लेफ्ट भी कीबोर्ड से कर दिया जाता है तो भी राइट में ही दिखेगा। वो दिखने वाली जो प्रॉब्लम है उसी से प्रॉब्लम आती है। इस बात को अगर आप समझ लें तो कोई प्रॉब्लम नहीं, किसी प्रकार की मात्राओं को लेकर के प्रॉब्लम नहीं आएगी। कोई भी मात्रा हो आप बड़ी आसानी से उसको डिलीट कर सकते हैं किसी भी अक्षर किसी भी शब्द के साथ। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो please like, subscribe and share the channel.